अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब CHANNEL अखंड मंथन। आधा वर्ष व्यतीत हो चुका है और इस दौरान कई पारागमन और प्रतिगामी स्थितियां ग्रहों द्वारा निर्मित हुई हैं और एक बड़ी खगोलीय घटना होने वाली है, या कहिए कि हो चुकी है, किंतु उसका जो प्रभाव है वो नवंबर तक रहेगा और इसी विषय में अब हम आपको जानकारी देंगे। जी हाँ, मीन राशि में बृहस्पति के वक्री रूप में होने का आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इसी पर आज हम चर्चा करेंगे अपने विशेष एपिसोड में। किंतु दर्शकों, चिंता मत करें, क्योंकि बृहस्पति को की जो गति है मीन राशि में वक्री होकर के, उसे आप सकारात्मक लें। भाग्य और वृद्धि का ग्रह बृहस्पति 29 जुलाई 2022 से 24 नवंबर 2022 तक मीन राशि में वक्री रहेंगे। तो इसका आपके जीवन पर किस प्रकार प्रभाव पड़ने वाला है, आपकी राशि पर किस तरह का प्रभाव पड़ने वाला है, इस विषय में हम आपको आज जानकारी देंगे। वैसे आपको बृहस्पति ग्रह के बारे में बता दें कि ये बहुत लाभकारी ग्रह है और जब बृहस्पति की वक्री दृष्टि हमारे जीवन में पड़ती है तो ये बहुत ऐसे ऐसे अवसर लाती है जिसकी हमें लंबे समय से प्रतीक्षा रही है और ये हमें अपने विचारों को एक तरह से पुनर्विचार का भी अवसर देता है और हमारे जीवन में सही मार्ग दिखाने का समय भी ले आता है। तो बृहस्पति की मीन राशि में जो वक्री गति है, इसी पर आज हम चर्चा करेंगे। किंतु आ, कुछ राशियों के लिए ये प्रतिकूल अवसर भी ला सकता है, किंतु अधिकतर राशियों पर इसका प्रभाव अच्छा ही पड़ेगा। तो आइए हम आपको बताते हैं अपने इस विशेष एपिसोड में। सबसे पहले हम आपको मेष राशि के जातकों के लिए बताते हैं कि मेष राशि के जातकों के लिए vakri brihaspati बारहवें भाव में अपनी वक्री यात्रा आरंभ करेंगे। मीन राशि में vakri brihaspati आपके लिए औसत से बेहतर साबित हो सकते हैं। इस दौरान आपको अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। आर्थिक रूप से ये समय आपके लिए औसत अवधि वाला हो सकता है। यद्यपि वेतन भोगी कर्मचारियों और कारोबारी दोनों लोगों के लिए कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। जो लोग विवाहित हैं या फिर किसी से प्रेम संबंध में हैं, उनका जीवन सद्भाव और शांति से भरा रहने वाला है। और अब बात करते हैं बृहस्पति के वक्री होने का वृषभ राशि पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। तो बृहस्पति आपके ग्यारहवें भाव में वक्री होंगे। यह वक्री वृषभ राशि के जातकों के लिए मिले जुले परिणाम लेकर के आने वाले हैं। कोई बड़ी स्वास्थ्य की समस्या की आशंका नहीं दिख रही है। जो लोग अपना पैसा निवेश करना चाहते हैं उनके लिए समय अनुकूल नहीं है। बृहस्पति की वक्री चाल के दौरान आपको अपने व्यवसाय में अपेक्षित लाभ नहीं मिल सकता है। दाम्पत्य जीवन औसत से ऊपर रहने की संभावना है। इसी प्रकार से अब मिथुन राशि की बात करते हैं तो मिथुन राशि के जातकों के लिए vakri brihaspati दसवें घर से यात्रा आरंभ कर देंगे। इस चरण के दौरान आप अपने स्वास्थ्य का आनंद ले सकते हैं। हो सकता है कि आपको छोटी अवधि के निवेश से अपेक्षित प्रतिफल ना मिले, इसलिए आपको कुछ समय के लिए इससे बचने की सलाह दी जाती है। जो लोग वेतनभोगी कर्मचारी और व्यवसायी हैं उन्हें इस बृहस्पति वक्री के दौरान अपने काम पर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है। आपका प्रेम जीवन जो है फलने फूलने की संभावना है। जो लोग विवाहित हैं वे भी अपने वैवाहिक जीवन का पूर्ण आनंद उठाएंगे। और अब बात करते हैं अगली राशि की, कर्क राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो कर्क राशि के जातकों के लिए बृहस्पति नवम भाव से वक्री हो रहे हैं। आने वाले समय में ये आपके लिए थोड़े कठिन हो सकते हैं। आने वाला समय बृहस्पति की इस वक्री चाल के दौरान स्वास्थ्य संबंधी मामूली परेशानी होने की संभावना है। आर्थिक रूप से आपको अपने व्यवसाय के बारे में सोचना होगा और आपको इसमें बहुत सजग रह करके कार्य करना होगा। कार्यक्षेत्र में आपको कुछ मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है और विवाहित जातकों के लिए ये समय औसत ही रहने वाला है। सिंह राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो सिंह राशि के जातकों के लिए बृहस्पति मीन राशि में वक्री होकर आठवें भाव में रहेंगे। ये समय आपके लिए चुनौतीपूर्ण हो सकता है। इस दौरान स्वास्थ्य का ध्यान रखने की आवश्यकता है, क्योंकि आपको स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। कुछ अप्रत्याशित जो खर्चे हैं वो आपको परेशान कर सकते हैं। यद्यपि इस समय के दौरान व्यापारी और वेतनभोगी कर्मचारी सावधान रहें, क्योंकि ये समय आपके लिए अनुकूल नहीं है। विवाहित जोड़ों के लिए भी अच्छा समय है, कुछ विवाद हो सकते हैं। अब कन्या राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो कन्या राशि के जातकों के लिए vakri brihaspati सप्तम भाव में हैं। ये चरण आपके लिए कठिन हो सकता है। इस वक्री अवस्था में अपने स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दें। अगर आप लंबी अवधि के निवेश की योजना बना रहे हैं तो इस समय से बचें। उद्यमियों को वांछित परिणाम नहीं मिल सकते हैं। विवाहित जोड़ों को भी अपने जीवन साथी के साथ कुछ सामना करना पड़ सकता है, कुछ विवादों का, और इसके साथ कोई विशेष चिंता की बात नहीं है। इसी प्रकार से यदि हम तुला राशि की बात करते हैं तो तुला राशि के जातकों के लिए गुरु की वक्री जो गति है वो छठे भाव में हो रही है। इस समय आपको अपने स्वास्थ्य का आनंद लेने की आशा है। किसी भी तरह के निवेश में सावधानी बरतें। काम करने वाले पेशेवरों और व्यावसायिक व्यक्तियों को अपने कार्यस्थल पर कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। यदि आप साझेदारी में काम करते हैं तो आपको सावधान रहने की आवश्यकता है और वहीं दूसरी ओर आपके जीवन साथी से कुछ विवाद भी हो सकते हैं। इसके साथ वृश्चिक राशि की बात करते हैं तो वृश्चिक राशि के जातकों के लिए vakri brihaspati पंचम भाव से वापस घूमना आरंभ कर देंगे। इस समय आपको अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देना होगा, क्योंकि छोटी-मोटी स्वास्थ्य समस्याएं आपको परेशान कर सकती हैं। अब वहीं आप अपना जो निवेश करना चाहते हैं तो उस निवेश करने से पहले दो बार सोचें। वेतनभोगी कर्मचारियों और व्यवसायियों को अपने कार्यस्थल पर कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। विवाहितों के लिए जी, जो समय रहेगा वो अनुकूल रहेगा। धनु राशि के जातकों के लिए बृहस्पति चतुर्थ भाव से वक्री हो रहे हैं। इस अवधि के दौरान आपके स्वास्थ्य में कुछ उतार चढ़ाव हो सकते हैं। अगर आप छोटी अवधि के निवेश की योजना बना रहे हैं तो इससे बचें। ये गोचर आपके कार्यक्षेत्र में आपके प्रदर्शन को प्रभावित कर सकता है। आपके और आपके साथी के बीच मामूली विवाद भी हो सकते हैं।
अब बात करते हैं मकर राशि की। तो मकर राशि के जातकों के लिए वक्री बृहस्पति तीसरे भाव से अपनी पिछली यात्रा आरंभ करेंगे। स्वास्थ्य की दृष्टि से आपको किसी भी प्रकार की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। इस अवधि के दौरान आपको किसी भी जोखिम भरी वित्तीय गतिविधियों को करने से बचने के लिए आपको हम कहेंगे, जो कि आपके जीवन में कई समस्याएं पैदा कर सकती हैं यदि आप निवेश करते हैं। और नौकरी पेशा और व्यवसायियों के लिए ये समय मध्यम रहने की संभावना है। यदि आप साझेदारी में काम कर रहे हैं तो आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। विवाहित जातकों को अपने जीवन साथी से कुछ छोटे मोटे विवाद का सामना करना पड़ सकता है। इसके बाद बात करते हैं कुंभ राशि की। तो कुंभ राशि के जातकों के लिए बृहस्पति का मीन राशि में गोचर दूसरे भाव में होने जा रहा है। ये वक्री जो गति है वो आपके लिए मिले जुले परिणाम लेकर के आ रही है। इस समय आपको अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान देने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि स्वास्थ्य आपका बहुत अच्छा रहेगा। आपके खर्च बढ़ेंगे और इसलिए आपको इस दौरान किसी भी जोखिम भरी वित्तीय गतिविधियों से बचने के लिए कहा जा रहा है। आपके और आपके साथी के बीच छोटे मोटे विवाद हो सकते हैं। और इसके बाद बात करते हैं मीन राशि की। तो मीन राशि के जातकों के लिए vakri brihaspati अपने ही घर में पुनः घूमना आरंभ कर देंगे। इस दौरान आपको छोटी मोटी स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। आर्थिक मोर्चे पर आपको कुछ चुनौतियां भी आपको परेशान कर सकती हैं। साथ ही व्यापार और वेतनभोगी कर्मचारियों के लिए भी ये जो समय है वो कठिन थोड़ा रह सकता है। जो लोग रिलेशनशिप या प्रेम संबंध में हैं या विवाहित हैं, उन्हें भी अपने जो जीवन साथी हैं उनसे कुछ दूरी हो सकती है। तो दर्शकों, ये थी बृहस्पति की वक्री गति का जो प्रभाव आपके जीवन पर पड़ने वाला है, सभी राशियों पर पड़ने वाला है, उसके विषय में हमारा ये विशेष एपीसोड था। यदि आप अपने राय हमारे कार्यक्रम के संबंध में देना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर सात नौ शून्य पाँच चार एक चार नौ छः पाँच पर दे सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे ईमेल आईडी AKHAND MANTHAN at the rate Gmail dot com पर भी हमें अपने संदेश प्रेषित कर सकते हैं। दर्शकों, आपको हमारा ये प्रयास यदि अच्छा लगा है तो आप हमारे CHANNEL को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना बहुमूल्य समय हमें प्रदान करने के लिए आप सभी दर्शकों का हृदय से आभार। नमस्कार।